Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं step by step BL the series episode four के spoiler के बारे में। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक फात ड्रिंक करके Jeng के लिए उसकी जो सोच है उस बारे में Jeng को बता देता है और वो Jeng से ये भी कहता है कि अगर वो Jeng से एक Boss और employe की तरह ना मिलकर किसी और तरीके से मिलता तो अब इसका मतलब तो यही हो सकता है कि तो शायद उनका रिश्ता कुछ और ही होता। इसके बाद जब Jeng अपने होटल जाता है वहाँ पर वो सुनता है कि उसके employe कह रहे हैं कि मिस्टर Jeng के साथ काम करना उनके लिए किसी सज़ा के बराबर है। अपने बारे में ये सब सुनकर Jeng को बहुत बुरा फील होता है। ऊपर से उसका दोस्त टिया भी उससे कहता है कि लकीली वो दोनों दोस्त हैं, वरना Boss के तौर पर वो शायद Jeng के साथ काम करने को मना कर देता। इसलिए घर जाकर बहुत सोचने के बाद Jeng अगले दिन इस बारे में फात से बात करने के बारे में सोचता है। इधर अगले दिन फात ऑफिस जाकर अपना रेजिग्नेशन लेटर लिखता है, क्योंकि उसको याद आ चुका था कि पिछले दिन ड्रिंक करके उसने Jeng से क्या-क्या कहा था। तो फात को लगता है कि ऑफिस से निकाले जाने से अच्छा है कि वो खुद ही रिज़ाइन कर दे। तभी Jeng फात को अपने कैबिन में बुलाता है। तो फात को लगता है कि शायद अब Jeng उसको फायर करने वाला है, इसलिए Jeng के कैबिन में जाते ही फात अपना रेजिग्नेशन लेटर आगे कर देता है और Jeng से सॉरी कहता है। पर Jeng फात से कहता है कि वो फात को तो ऑफिस के काम के बारे में डिस्कस करने के लिए बुलाया था और फात से ये भी कहता है कि वो अपने आप को सुधार कर एक बेहतर इंसान और बेहतर Boss बनना चाहता है, ताकि एक दिन फात Jeng को देखकर ये कह सके कि उसका Boss एक बहुत ही अच्छा इंसान है। तभी Jeng के कैबिन में प्रेम आता है और Jeng फात और प्रेम दोनों से ही अपने फ्यूचर के गलतियों के लिए सॉरी कहने को कहता है। फात और प्रेम वैसे ही करते हैं जैसा उनके Boss ने उनसे करने को कहा था, पर फात का ये सुनकर बहुत ही खुशी होता है कि Jeng उसके कहने पर अपने आप को बदलने की कोशिश करेगा। अब इस एपिसोड में हम देखेंगे फात शायद Jeng के खंडों पर गया था और उसे वहाँ पर लड़कियों के नेल पेंट, शैम्पू और साबुन मिलता है। तो Jeng की दिमाग में कुछ शैतानियाँ घूमने लगता है, जिस वजह से वो किसी के साथ डिस्कस कर रहा था कि शायद मिस्टर Jeng ने अपने खंडों पर किसी लड़की को छुपा कर रखा हुआ है। तो अगर उसको Jeng की कोई कमज़ोरी मिल जाएगा तो बाद में अगर Jeng उसके साथ कुछ करेगा तो इस इन्फॉर्मेशन को फात Jeng के खिलाफ यूज़ कर सकता है। अब फात को कौन बताए कि वो खुद ही मन ही मन Jeng को पसंद करता है। इसलिए हम एक सीन देखते हैं जहाँ पर Jeng फात को लेकर लंच करने किसी होटल पर गया है और खाना खाने के बीच में Jeng फात से कहता है, मुझे तो थोड़ी देर के लिए लगा कि फात मुझ पर खास ध्यान दे रहा है आजकल।
Jeng की बातों से फात हैरान हो जाता है, पर इसके साथ वो थोड़ा सा शर्मा भी जाता है। यहाँ पर हम एक और सीन देखते हैं जहाँ पर फात के दोस्त उससे पूछ रहे थे कि क्या वो मिस्टर Jeng को पसंद करने लगा है। अब इसके बाद का जो सीन है उसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है, क्योंकि यहाँ पर Jeng ने ब्लैक कलर का ड्रेस और फात ने व्हाइट कलर का ड्रेस पहना हुआ था, बिल्कुल किसी वेडेड कपल की तरह। और फात Jeng से कह रहा है कि वो Jeng के प्रपोजल के लिए तैयार है। और फात यहाँ पर किस प्रपोजल की बात कर रहा है ये तो अगले हफ्ते हमें सीरीज देखने पे ही पता चलेगा। ओके गाइस, इस spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और भी spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।